यहां फ्राइए हो रहे हैं पर्वल ना दादा जी पर्वल एकम वाओ के स्टाइल ना आज दादा मेरे लिए बना रहे हैं आलू पर्वल की सब्जी ये इनका स्टाइल है बहुत ही बनाने का और बहुत मज़ेदार बनती है तो आज बैने फिर से बन्हें प्रस्ते बनी थि और लोकी, टोरी, तिंड़, परवल और ये सब सबजियां सुनते हैं तो मन बढ़ा है यार परवल खाना है यह बहुत टेस्टी बनते हैं तो इससे मैंने सोचा कि यह दरम दादा के अंदास के आलू परवल की सबजी में आपके साथ शेर करें तो सबसे पहले इन्हों ने परवल जो है धो के यहां पे लंबे-लं शेपीन जाएगा उसकोबात खाने में बहुती टिस्टी है तो हमें पता है तो यहां पे Ahh ्हांपे DRख लिया हमने अपने हाफ् प्राइब दोगाया, थीको तोड़ा दर्थ हुआ हो रा है हमाहन वहाहन आज बोहुत दिनों बार बीव बनारी हो टिंक और एक टेन देश हो गए है कोई एसे प्पेसिफिक रिजन नहीं है बस पिछला हुटा थोड़ा सा लो भी था and because of a lot of reasons और फिर रुहान का जो है, mainly, जो रुहान का उसका teething स्टार्ट हो गया है तो वो बिचारा बहुत जादा पेन में रहा है अभी कल से थोड़ा स्टेबल हुआ है बेकोज अब हम उन्हें उसे रेग्यूलर मेडिसन देना शुरू कर दिया है तो इसलिए वो थोड़ा स्टेबल हुआ है थोड़ा दर्थ कम हुआ है बड़ तब भी जब वो यहां पर उसकी इरिटेशन उठती है ना तो वो बहुत जोड़ से रोता है बहुत जादा और फिर वो जब सुनो तो आप भी रस्लस हो जाते हो और कुछ करने का मन नहीं करता ह कल और आज ही वोज लिडिल ओके विकुज हमने थोड़े थोड़े सूड़े की उसको सूध कैसे करना है रोता तो है उसका तो कोई इलाज नहीं है वो जब तक निकलेंगे नहीं तब तक आप लोगों के पास अगर कोई घरेलो नुसक्य होंगे तो प्लीस मुझे बताईए लिए आलू परवल की सब्सी बना रहे हैं मैं चली गई थी नहा ने ओपनिंग शूट करके और अभी देखते हैं कि कहां तक सब्सी पहुंची है और मीनवाइल यहां पे यह देखिए आलू जो है धरमदादा ने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिए हैं थोड़े करंची थैं रखते हैं वो इनको हाले कि सबजी में जाके वो सफ्ट हो जाते है बड़ इस तरीके से अलो भी प्रॉपर आपने फ्राई कर ले ना और परवल तो पहले फ्राई हो ही ते सारा प्रेप जो है हो गया है ये देखिए आलो फ्राइ हो गए ये परवल फ्राइ हो गए बाकी सब तो रेड़ी है ही मैंने आपको पहले दिखा दिया था तो यहां पे कड़ाई में धरम दादा ने डाल दिये हैं गरम मसाले अब गरम मसाले क्या क्या है आए उनी से सुनते हैं और धरम दादा इसमें मिर्च बिलकुल नहीं डाले हैं तो यह अपको तीखा बाहर हो उसे बहुत आए और यह अनियन के ट्रांसलियूसेंट थोड़े पिंकिश होने के बाद दादा ने डाला दो चमच अद्रक लसन का पेस्ट और अचे से मिक्स कर लिया और कुक तब तक कि जब तक उसकी कच्छे महग चलीन जाए और फिर अड़ कर लिया टमाटर कटा हुआ तो कोई पाउडर मसाली नहीं डाले अब तक हमें तो मतलब आपका और मेरा बनाने का तरीका यह अलग है मैं प्यास को बहुत भूनती हूं आपने प्यास को जादा नहीं बूना है सर्फ उसको पिंकिश हूने दिया है उसके बाद अद्रक लसन का पेज डाल दिया और अब आपने टमाटर डाल दिये अब यह थोड़ा सा ने हलका सारी उसके बाद जो भी हृटर डालना दालें जालने इंए अटई इस पेंज्म एक अड़िया इदम पग गया अब इसमें एक त चमबच, खल्बी, और मसाला कमी रखते हैं, ताकि आपको तकलिपने हो, बस एकी चमबच, बहुत है, कल्बी इतने गला था, अले वा, इक है चिकन मसाला, हमारा फेबरेट, जी एक है, यह थोड़ा जाला बहुत है, यह थोड़ा बहुत है, यह भरके वो थोड़ा लेविल था, यह फिर गरमसाल, यह ऐसे ही डालूगा अंदार से, फिर कोई चमबच नहीं है, बहुत, समझो यह एक चौथ हाई चमबच खुआ है, अब इसको भूच फिर से, ताद एक्दम अब जॉई करकर अपना कुकरी शो बना रहे है, कैसा लग रहे है रदा, आपकी पहली रेसिपी शूट हो रही है, बहुत ही पाई आनगा, पहली रेसिपी शूट रही है, असलिय बताओ, डर लग रहे है, अब तो, सुट अब्सका करें, बड़का एक दुछाउं बड़का दोक्ति प्रोपक्ति अप्ति खाव बड़का दोलिग्षान दोन प्रृब सब्सकियों प्रतर मुड़का दोलिग्ट यह जदो कंदान होख़का जदेट कि पानी नहीं डालना है तो हल्का पानी आप डाल में सकते हो लेकि मैं जादा तर तुके में बनाता हूं अच्छी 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 दूए अपाना कि आज आप कैसा बन रहा है और हम बावाव माशाणला के सब्सक्राइब आते नहीं बहुत आदा हुआ जए दो जा जाते हैं तो दे अजा है । तहन बहुत दादा आते हैं ने जाते हैं टो घटी ना भी हो गए हना हम किदे जाने यह गाई आप दवाए ने अशर कर दिया हम ओई मुझोल के बोलो कुछ भी और ये गम्स में मुझोल के बोलो मुझोल के बस बीच पीच में ऐसे ही मस्ती करकर कि हम इसे जितना डिस्ट्राक्ट कर सकते हैं हम कर लेते इस कर nueं ये हुआ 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 . . . . . वह दूखिए नहीं पार भी दूखिए। उख़िए। दूखिए। दूखिए लीड शुर्वारा आज़ा यह आगया है मेरा वीफास्ट इस शॉप से विच इस कॉल डिजाइन तच यह बैंडरा में शॉप है हंजी सो आज मैंने यहां से मंगाया है यह देखिये यह बेबी फूड स्टीमर है बेबी कुक नियो और यह मैंने कुछ फीडिंग बोल्स मंगवाएं है यह एक टाइप का है यह दूसरे टाइप का है और यह देखिये यह है थर्ड टाइप का यह वाला यह विजे भाई ने परसने लिए बोला कि बहुत ही अच्छा है क्योंकि आप सर्फेस पे वाक्यूम से स्टिक कर सकते हो वो जो उसका नीचे का प्लेट है न वो और यह डाइपर्स रोहान के यह सारा समान जो है यह मैंने मंगाया है डिजाइन टच से डिजाइन टच इस शॉप इन बैंडरा हिल रोड वहाँ पे विजे भाई है आई डोन नो वो देखते होंगे या नहीं बसे दिल से बहुत बड़ा थाइंची उनको उनकी पूरी शॉप को क्योंकि मैंने जब मैं हॉस्पिटल में थी ओविसी रोहान वोस प्रीमेचूर तो मैं बिलकुल भी रेडी नहीं थी आप सब यह बाद तो जानते ही है तो मैंने माकसिमम शॉपिंग जो ज़रूरत की चीजों की है वो सब हॉस्पिटल में बैट के वॉट्साप के थू की है क्योंकि पंप मंगवाना था तो यह सपेक्टरा का उन्होंने सजेस्ट किया बताया फिर उसके बात स्टेरिलाइजर मंगवाना था वो उन्होंने बताया कौन सा बेस्ट है चाहे रुहान के डाइपर्स हो उसके ब्लैकेट्स हो उसकी बेडिंग हो घर एक चीज मैंने design touch से मं मंगवाए हैं जो बहुत ही अमेजिंग है उसका शॉट भी मैं आपको दिखाती हूँ यह एक पीस ओफ इंफोमेशन और अभी फिलहाल मैंने यह स्टीमर और यह बोल्स मंगाए हैं क्यूंकि आप बताइए आप लोग कि मुझे किस किस चीज के साथ रेडी रहना चाहिए बाकी डॉक्टर उग्रा ने जिस हसाब से मुझे पूरा प्लान बेजा है उस हसाब से मैंने यह चीजे मंगवाली है और यह देखिए यह प्ले मैट है यह डबल साइड है और बहुत हूज है इस साइड पे यह प्रिंट है इस साइड पे यह है तो यूजिली मुव में इस तरीक से बच्चों का हाथ जाता है तो हम हमेशे ही सोचते कि बच्चा भूका है उसे भूक लगी है लेकिन तीधिंग शुरू हुई है तब से इस नौट जास्ट बिकूस अफ हंगर उसे बहुत जादा गम्स में इचिंग होती है तकलीफ होती है दर्द भी होता है जब वो गम्स फट के बाहर आने वाले होती है तो और ऐसा सब बोलते हैं कि इनिशिल डेज में बहुत जादा तकलीफ होती है तो रूहान का इस वक्त बहुत ही फेस चल रहा है तो फ्यू तिंग्स जो हमने की लाइक मैंने डॉक्टर उग्रा से जब बात की तो उन्होंने बोला कि आप कैलपॉल दे सकते हो बट आप कैलपॉल कितना दोगे तो उसके बाद भी बच्चों को तकलीफ होती है तो कैलपॉल तो हम दे रहे हैं उसके साथ डॉक्टर ने कह कि आप जो तीदर आते हैं वो कुछ तीदर ऐसे आते हैं जिनने आप थंडा करके दे सकते हो फिर काफी लोगों ने बोला कि कपड़े को गीला करके पानी डाल के उसे फ्रिज में रखके आप दे सकते हो बट देन बाट मेंस ही सुकिंग ऑन वाटर और अब तक हमने रुहा कि कुछी दिन और की बात है तो वो अवाइट कर लें एक चीज जो मेरे बहुत है वो यह यह तो मैंने ऐसे ही मंगा लिया था मैंने आशु को बोला था कि कुछ अच्छी चीज़े वहां पर दिखे तो बताना था उसे मुझे यह दिया था उस ताइम इड नॉट क्लिक मी क कि यह सब्सक्राइब कि यह सब्सक्राइब कि मुझे नहीं पता था कि बच्चों को इतनी जादा तकलीफ होती है जब तक I've obviously experienced it with Rohan हाला कि जब मैंने देखा था तो इसमें you know fruit pulp आप freeze करके बच्चे को दे सकते हो and the child can kind of chew on it like not chew suck on it so लेकिन अब यह है कि मैं अपना milk इसमे express करके इसमें डाल कि उसको freeze कर देती हूँ और इस तरीके से जो है एक you know candy type बन जाता है and Rohan उसके साथ he kind of sucks on to it for some time और उसे बहुत जादा relief मिलता है तो यह एक चीज है जो बहुत ही जादा helpful हो गई कभी-कभी होता है आपने सोचा नहीं होता expect नहीं किया होता कि कोई चीज जादा helpful निकलेगी and वो निकल जाती है so I thought I should just share it with you so you see इस तरीके से है and बहुत soft है तो बीबी को लगने का भी कोई chance नहीं है मैं first time Rohan के साथ यह try कर रही थी and कल का है यह video जब मैं शोइब के लिए बना रही थी because शोइब भी बहुत वारट थे क्योंकि यह बहुत रो रहा बट इसे लेने के बाद Rohan को एक instant relief मिला काफी enjoy किया उसने क्योंकि वो थंड़क की वजए से जो है उसे आराम मिला और वो थे थंड़ा है तो initially उसे realize करने में थोड़ा सा difficulty हो रही है कि गम जिगदम थंड़े हो कहीं देखिये but then he was at ease so we were happy इस वक तो यही कोशिश है कि उसक पें जिता हो से कि हम minimize कर सकें और you know उस वो ऐसे किसी भी चीज से हसता है खेलता है तो बहुत relief मिलता है but as I said अभी हमने काफी सारे ways डूण लिये जैसे कि एक यह है इससे मैं दिन में अटलीस दो बार दे देती हूं तो उससे वो थोड़ा relief हो जाता है फिर डॉक्टर ने का आपॉल बोली है तो वो दे देते हैं और ऐसे कौन से नुस्के है आप प्लीज मुझे पताइएगा कई लोगों ने गमस की मासाज बोला है तो वो हम कर देते हैं बाकी बस बैबी उसके लिए अवेलेबल रहते हैं और कही पर तो मिरी उंगली पे अंगली पर तो मैं करने कर देती हूं बिकुज उससे भी उसको थोड़ा है थोड़ा सा वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है तो फिल्हाल रोहन जो है वो खेल रहा है और इससे पहले कि वो रोना स्टार्ट करे मैं ये व्लॉग अज एहीं एंड करती हूं अज़ पिक्ट प्ट फोड़ा मैं आप लोगों से मुलागात कर लूँ तो आज मैं आप लोगों से मुलागात कर लूँ तो अगर आप में से किसी एक को भी हल जाएगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और पिछला जो मैं उसका पूरा सेंसिटिव स्किन का रेजीम कितनी मदर्स ने अपने इंपुट्स दिये हैं और कुछ मदर्स ने यह भी बोला है कि वो भी डेफिनिटली यूज करना ट्राइ करेंगी और कई ने यह लिखा है कि उन्होंने यूज किया है और यस उनके बेबीस के चाल्डूट की मेमरीज वापस आगी तो I think it's become a nice kind of you know interaction हम मदर्स के बीच में so let's keep this on and आप लोग भी अपने इंपुट्स बताएगा कि तीदिं के दौरान आपके एक्स्पीरियंस क्या थे और आपके बेबीस को आपने कैसे सूध किया and yes just pray for Rohan कि उसकी यह जो तीदिं की जोनी है यह थोड़ी सी easy हो जाए वह जल मिलेंगे नए व्लॉग में तब तक आप सब अपना ख्याल रखिये love you all